Hello everyone, welcome to AffairsCloud. मैं हूं विकास और आज हम बहुत अच्छा सेशन लेने वाले हैं। आपके Current Affairs की बहुत अच्छी रिवीजन होने वाली है। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़, कैरियर्स क्लाउड के नाम से हमारी एक एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे जाके उसको पहले तो डाउनलोड कर लो और उसमें आपको Current Affairs सेक्शन में बहुत अच्छे कोर्सेज मिलने वाले हैं, जिसमें हम date wise PDF, weekly PDF, weekly test, monthly PDF आपको प्रोवाइड करते हैं और जो कंटेंट होता है उसमें वो बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको वो कोर्स परचेज करना है तो आप Vikas10 का एज अ कोड यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको स्ट्रेट 10% डिस्काउंट मिल जाएगा उस कोर्स पर। तो आइए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम देखेंगे कुछ मार्च के फर्स्ट वीक के इंपॉर्टेंट Current Affairs. आप daily current affairs Ashu sir के साथ रिवाइज कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। इसमें बहुत, हम बहुत अच्छे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जो आपकी एक रिवीजन में हेल्प करेगा। ठीक है, तो जिसने लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को और अपना पेन पेपर साथ में लेके बैठो, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस आएगा आपको साथ साथ नोट करते हुए चलना है वो। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। Who addressed on the inaugural session, who addressed on the inaugural session of the 16th Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry? मतलब ये कह रहा है कि भाई अभी सिक्सटीन्थ एडिशन हुआ था, सिक्सटीन्थ एडिशन हुआ था किसका? फिक्की का। ठीक है, और उसमें हायर एजुकेशन समिट हुई थी ये 16। इसको एड्रेस करने वाला या फिर इसको इनॉग्रल सेशन देने वाला, एड्रेस करने वाले कौन थे? ये थे Ramesh Pokhriyal Nishank. Ramesh Pokhriyal Nishank, sixteen FICCI higher education summit थी ये, sixteen FICCI higher education summit. Nishank, Ramesh Pokhriyal Nishank क्या है ये हमारे? ये हमारे हैं एजुकेशन मिनिस्टर, पता होना चाहिए पहली चीज तो, ये है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर। ठीक है, इसके अलावा एक चीज और याद रखना, जो ये sixteen FICCI higher education summit थी ना, इसका थीम क्या रहा? इसका थीम था rise, R I S E, rise. Rise क्या बताता है? आर रेजिलियंस, आर होता है रेजिलियंस, आई होता है इनोवेशन, एस होता है सस्टेनेबिलिटी और ई होता है आपका एंटरप्राइज। ठीक है, तो राइज हो गया resilience, innovation, sustainability, enterprise. Sixteen FICCI edition किसने इनॉग्रल एड्रेस की थी? रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। चलो next question, who authored the book Advantage India? Who authored the book Advantage India the story of Indian tennis? Advantage India the story of Indian tennis, ये किन्होंने बुक को लिखा है? ये लिखा है, बताओ जल्दी बताओ किसने लिखा है? अनिंद्या दत्ता, अनिंद्या दत्ता जी ने लिखा है। ठीक है, इन्होंने की दो किताब और हैं, अ जेंटलमैन्स गेम, A gentleman's game. और एक और है spell binding spells, spell binding spells, ठीक है। सानिया मिर्जा आपको पता ही है, टेनिस से रिलेटेड है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी आपका बुक से रिलेटेड है कि who co authored the book State of Terror along with Louise Penny. Louise Penny के साथ किसने को ऑथर किया था स्टेट ऑफ टेरर करके बुक है, किसने किया था? हिलरी क्लिंटन ने, हिलरी क्लिंटन ने, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। In February DGCA gave approval to Kushinagar airport to operate international flights. DGCA gave approval to Kushinagar airport to operate international flights. Where is Kushinagar airport? Kushinagar airport को अप्रूवल मिल गया ऑपरेट होने के लिए, डीजीसीए ने दिया है। सबसे पहले तो बता दो डीजीसीए क्या होता है, full form of DGCA. DGCA होता है आपका director general of civil aviation, ठीक है, director general of civil aviation. इन्होंने अभी कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए परमिशन दे दी है, ठीक है। चलो अब ये बताओ कि ये है कहाँ पर? ये आपका उत्तर प्रदेश में, ये आपका उत्तर प्रदेश में। ये इंडिया का एटी सेवेंथ एयरपोर्ट बना है, इंडिया का एटी सेवेंथ एयरपोर्ट बना है और third licensed, third licensed in UP, third airport UP का है, ठीक। अगर मैं पूछूं लार्जेस्ट एयरपोर्ट ऑफ इंडिया कौन सा है, बताओ कमेंट करके, जल्दी बताओ। लार्जेस्ट एयरपोर्ट ऑफ इंडिया कौन सा है? वेरी गुड, ये है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट और ये है कहां पर? ये है आपका न्यू दिल्ली में, ठीक है। महाराष्ट्र का, चलो बता दो फिर महाराष्ट्र का एयरपोर्ट का नाम क्या है, ये भी बहुत फेमस है। क्या है नाम महाराष्ट्र का? ये है छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, Chhatrapati Shivaji international airport. Very good. अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है who is the world number one women tennis player as per WTA rankings. WTA क्या होता है? डब्ल्यूटीए ये है वीमेन टेनिस एसोसिएशन, ठीक है। वीमेन टेनिस एसोसिएशन ने recently world number one women's tennis player किसको घोषित किया है? वो किया है एशली बार्टी को, वो किया है एशली बार्टी को, ठीक है। चलो मेरे को अभी जल्दी से ये बता दो फिर, ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है? ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाले कौन हैं? जल्दी से नीचे नाम बता दो, मैन बता दो, ठीक है, फिर वीमेन बता दो। पहले मैन बताओ कौन है ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने वाले। वेरी गुड, ये है नोवैक जोकोविच। नोवैक जोकोविच कहाँ से हैं ये? ये है सर्बिया से, ठीक है, ये है सर्बिया से। चलो विमेन, विमेन कौन है जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है? वो है नाओमी ओसाका, नाओमी ओसाका, ठीक है, नाओमी ओसाका। चलो फिर विंबलडन भी बता दो, विंबलडन मैन किन्होंने जीता है? नोवैक जोकोविच ने जीता है। और जो विमेन का टाइटल इन किसने जीता है विंबलडन का? वो जीता है सिमोना हेल्प ने, सिमोना हेल्प ने, ठीक है। चलो वेरी गुड। तो women world number one women ranking tennis player की डब्ल्यूटीए के हिसाब से किसको मिली है? एशली बार्टी को। चलो अगला question, where is the headquarter of Ashok Leyland located? Where is the headquarter of Ashok Leyland located? Ashok Leyland है क्या? ये क्या है? ये आपके मल्टी सेक्टरल ऑटोमोबाइल सेक्टर है ये। मतलब ये पहली बात तो कि ये एक इंडियन कंपनी है, ठीक है। दूसरी कि क्या है, ये एक ऑटोमोबाइल कंपनी है। आपने इनके ट्रैक्टर देखे होंगे, ट्रैक्टर बनते हैं, ठीक है, क्या बनते हैं? ट्रैक्टर, ठीक। तो ये कह रहा है हेडक्वार्टर ऑफ अशोक लीलैंड कहाँ पर है? ये है तम, तमिलनाडु चेन्नई में, ये है तमिलनाडु चेन्नई में। चलो अगला question, how many international airports are there in India? How many international airports are there in India? There are 17 international airports और टोटल 87 एयरपोर्ट्स हैं, ठीक है। टोटल तो 87 एयरपोर्ट्स हैं और जो आपके इंटरनेशनल हैं वो है 17, ठीक है, मस्ट नो पता होना चाहिए। अगला question, which is India's which is what is India's rank globally in sustainable development as per the state of India's environment 2021 annual report? इसने पूछा है इंडिया की सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है? आपको एनर्जी रिसोर्स जो ना, जो सस्टेनेबल, जैसे सोलर एनर्जी यूज कर रहे हैं हम, हम आपकी विंड एनर्जी को, टाइडल एनर्जी को हार्नेस कर रहे हैं, जियोथर्मल एनर्जी यूज कर रहे हैं, ताकि पॉल्यूशन हम और इन्वायरमेंट को हार्म ना करें। तो इंडिया की रैंक क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में? इंडिया की रैंक आई है 117, 117। ऐसे ही अगर मैं पूछूं human freedom, human freedom index में इंडिया की क्या रैंक है? यह है 111। अगर मैं बात कर रही हूँ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में इंडिया की क्या रैंक है? 131। फिर अगर मैं बात करूँ ग्लोबल हंगर इंडेक्स, मतलब इंडिया में भुखमरी कितनी है उसका इंडेक्स पूछा है ये, ग्लोबल हंगर इंडेक्स कितना है? 94। और अगर प्रेस की फ्रीडम की बात करूं कि वर्ल्ड Press freedom index, world press freedom index क्या है? तो यह है 142। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कितना है? 131, फ्रीडम इंडेक्स है 111, ग्लोबल हंगर इंडेक्स है 94 और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है 142। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो इंडेक्स है वो है कितना? 117। चलो वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, पसंद आ रहा है सेशन तो नीचे लाइक करते चलें साथ साथ friends. Next question, which organisation released the state of India's environment 2021 annual report? Which organisation release the state of India's environment 2021 annual report? इस रिपोर्ट के हिसाब से ये कहा गया है कि 0 से 14 साल के जो बच्चे हैं ना, उनका मे वेरी सफ़र अंडरवेट, मतलब चौदह, जीरो से 14 साल तक के बच्चे आजकल क्या है, पेंडेमिक हुआ हमारा पिछले साल, तो क्या हुआ, लॉकडाउन हो गया, तो बच्चे खेल नहीं पाए, कूद नहीं पाए, पढ़ाई लिखाई कम हो गई थी, घर पे पड़े रहे, मोटे होते गए, तो उनकी क्या अंडरवेट हो गए हैं, स्टनिंग हो गई है, इंक्रीज चाइल्ड मॉर्टेलिटी हो गई है, उनका एजुकेशन में बहुत सारा लॉस हुआ है। किसकी वजह से हुआ है? सारा पेंडेमिक की वजह से हुआ है, ठीक है। तो ये सब बताया गया है इस एनुअल रिपोर्ट ने। अब पूछा गया है कि ये एनुअल रिपोर्ट किसने लाई है, कौन लाया? ये लाया है डाउन टू अर्थ, ठीक है, ये लाया है डाउन टू अर्थ। चलो ठीक है, एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे रिलेटेड है? एमनेस्टी इंटरनेशनल आपका ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड होता है, आपको याद रखना है। अगर कहीं पे भी ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन हो रहा है तो वहां पे एमनेस्टी इंटरनेशनल जाके हेल्प कर सकती है। रिसेंटली इंडिया से एमनेस्टी इंटरनेशनल अपना बैग बोझ सब अपना बस्तर वस्तर बांध के निकल गई है। कहाँ से? इंडिया से। इंडिया से उसने एग्जिट कर दिया है। किसने? एमनेस्टी इंटरनेशनल है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which among the following organisation left India, तो इट वाज एमनेस्टी इंटरनेशनल, ठीक। फिर ये बता दो यूएनईपी हो गया, ये यूएनईपी बना कब था ये बता दो बस मेरे को, या बना नहीं आप मेरे को ये बता दो हेडक्वार्टर कहाँ है इसका, यूएनईपी का हेडक्वार्टर जल्दी बताओ कमेंट करके। यूएनईपी का हेडक्वार्टर है नाइरोबी कीनिया में। वेरी गुड, नाइरोबी कीनिया। जो जो कमेंट करके आंसर नहीं बता रहे ना साथ, वो भी करो, क्योंकि इससे क्या होता है आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी, आपको स्ट्राइक कर जाएगा कि अरे मैंने वहाँ पे ये कमेंट करा था और मेरा आंसर ठीक था, तो आपको ऐसी चीज़ें ज़्यादातर याद रहने की चांसेस होता है। चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है which country recently inaugurated the advanced digital cobalt therapy machine Bhabhatron 2 that was donated by India for treating cancer patients. इस क्वेश्चन में देखो कितने अच्छे क्वेश्चंस मिल गए आपको, जो आपको पता होने चाहिए, कितनी अच्छी इंफॉर्मेशन है। सबसे पहली चीज भभाट्रॉन, भभाट्रॉन किसने किसको दिया? इंडिया ने भभाट्रॉन किसको दिया था जल्दी से बता दो। इंडिया ने भभाट्रॉन दिया था मेडागास्कर को। वेरी गुड, मेडागास्कर को, ठीक है। भाभाट्रॉन है क्या? ये कैंसर ट्रीटिंग पेशेंट्स के लिए होती है, को कैंसर पेशेंट्स को ट्रीट करने के लिए होती है, और इसमें आप अप्रॉक्स 50 पेशेंट्स पर डे ट्रीट कर सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छी चीज़। ये आई कहाँ से, मतलब ये जो है बनाई किसने थी भाभाट्रॉन? इंडिया ने तो बनाई थी, इंडिया की किस कंपनी ने बनाई थी? ये बनाई थी बी ए आर सी ने। बी ए आर सी होती है Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre, ठीक है, बाक ने बनाई थी ये। वेरी गुड, चलो ये पता हो गया। इंडिया ने ये गिफ्ट करी थी as a helping hand Madagascar को under project vision Sagar. To enhance the vision Sagar उन्होंने ये काम किया था। अब सागर भी पूछ लेते हैं, सागर भी आ जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सागर क्या है? सागर है security and growth for all in Indian Ocean. जैसे ये आपका इंडियन ओशन है ना, ये इंडियन ओशन, यहाँ पे जो जो कंट्रीज हैं उनको हेल्प करने के लिए आसपास, इंडिया क्या है, बहुत हेल्पफुल कंट्री है, ठीक है, ये अपने नेबर्स की हेल्प करता है बहुत ज़्यादा, तो सागर मिशन भी उसी से रिलेटेड था, ठीक है, security and growth for all in Indian Ocean. चलो वेरी गुड, तो आंसर क्या है इसका? मेडागास्कर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है which country gifted F eighty six Sabre aircraft as a return gift to Indian air force Alouette three war helicopter. India ने एयरफोर्स का एलूटी थ्री वॉर हेलीकॉप्टर किस कंट्री को दिया और उस कंट्री ने रिटर्न में F eighty six Sabre aircraft Indian air force को वापस दे दिया। तो कौन सी थी वो? वो थी बांग्लादेश। मतलब इंडिया ने तो दिया एलूटी थ्री वॉर हेलीकॉप्टर किसको? बांग्लादेश को, ठीक है। और बांग्लादेश ने इंडिया को एज अ रिटर्न गिफ्ट क्या दिया? F eighty six Sabre aircraft, ठीक है। चलो वेरी गुड, अच्छा क्वेश्चन है, पता होना चाहिए, ठीक है। आप इसमें और क्या याद रखें, अब अगर हमें एयरफोर्स की बात हो गई तो चीफ ऑफ एयरफोर्स कौन है? चीफ ऑफ एयरफोर्स कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, वेरी गुड। अगर मैं आपसे बात करूं नेवी का, चीफ ऑफ नेवी कौन है? वो है आपके करमबीर सिंह, करमबीर सिंह। और आर्मी के आपको पता ही है कौन है? मुकुंद नरवाने, ठीक है। अगर मैं सीडीएस की बात करूं, सीडीएस कौन है? बिपिन रावत, बिपिन रावत। चलो वेरी गुड, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसी में एक चीज और याद रखो, अगर ऑप्शन दे दिया, सिलिनेक्स, सिलिनेक्स श्रीलंका और इंडिया, श्रीलंका हो गया श्रीलंका और इंडिया। संप्रीति ये क्या है? ये सारी आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज है, संप्रीति, ठीक है। चलो वेरी गुड।
राकेश सिंह भदौरिया से एक चीज और याद रखिएगा, इनको अभी ना मीरपुर हॉल ऑफ फेम में घोषित किया गया है। किसमें? मीरपुर हॉल ऑफ फेम, ठीक है। चलो वेरी गुड, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है which insurance provider has launched SME insure portal that aimed at providing financial security to over 5 crore MSMEs. Which insurance provider has launched SME Insure जो provide aimed at providing financial security to छोटे जो बिजनेस होते हैं ना, उस 5 करोड़ बिजनेस को इंश्योरेंस प्रोवाइडिंग के लिए SME insure portal launch हुआ है, ठीक है। किसने कराई ये? अलायंस इंश्योरेंस ने। किसने कराया? अलायंस इंश्योरेंस ने, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है as per the data of NSO, National Statistical Office, as per the data of NSO एक एस्टिमेट लगाया गया है जीडीपी का इतने percent for the quarter of third quarter के लिए, थर्ड क्वार्टर के लिए 2021 की एक जीडीपी ग्रोथ की प्रोडक्शन वो दी एस्टिमेट दिया गया है, वो दिया गया आपके एनएसओ ने, ठीक है। और बोला गया India has technically existed exited from recession. तो ये बोला गया कि भाई कितनी परसेंट जीडीपी है थर्ड क्वार्टर ऑफ 2021, कितनी जीडीपी परसेंट रही? दो जीरो पॉइंट चार परसेंट, जीरो पॉइंट चार परसेंट, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है whose chairmanship at the Central Board of Direct Taxes, that is CBDT, has been extended for 3 months by the appointment committee of the cabinet. ये कह रहा है किसकी चेयरमैनशिप एक्सटेंड हो गई है 3 महीने के लिए, कहां पर? Central board of direct taxes में। किसकी एक्सटेंड हो गई है 3 महीने के लिए? प्रमोद चंद्रा मोदी की, प्रमोद चंद्रा मोदी की, ठीक है। अगर मैं आपसे यूबी प्रवीण राव की बात करूं, ये कौन है? ये है आपके सीईओ हैं किसके? इन्फोसिस के, ये है सीईओ इन्फोसिस के। फिर अजीत कुमार की मैं बात करूं, अजीत कुमार कौन है? ये चेयरमैन है सेंट्रल बोर्ड ऑफ, ये भी क्या आपके चेयरमैन है किसके? Central board of excise and customs, excise और कस्टम्स के क्या हैं ये चेयरमैन। फिर अगर मैं बात करूं आलोक वर्मा, आलोक वर्मा क्या है? ये क्या है? Former director, former director of CBI, former director of CBI Alok Sharma, Alok Verma. चलो वेरी गुड, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है which country recently launched Arctica M satellite to monitor the climate change in Arctic.
आर्टिका एम करके एक सैटेलाइट लॉन्च की है, क्या करने के लिए? क्लाइमेट चेंज को मॉनिटर करने के लिए। कहाँ पर? आर्कटिक में। ठीक है, किसने की है? रशिया ने की है। वेरी गुड। रशिया ने रिसेंटली अभी ISS that is international space station पर क्या भेजा था? पेलोड भेजा था, या मतलब अपना सामान भेजा था रॉकेट में, ताकि वहां पे कुछ जिस चीज़ की भी जरूरत हो वो भेजी जा सके। किसने भेजा था? रशिया ने भेजा था। रशिया की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? रॉसकॉस्मोस। बनी कब थी? 1992 में। ठीक है, इंडिया की का क्या नाम है? इसरो। ठीक है, यूएसए की का क्या नाम है? नासा। एक अच्छा क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपसे, इसरो बना कब था? ईयर बता दो मेरे को बस, कमेंट करके बताओ नीचे कि इसरो कब बने थे और किस ईयर में बना था, ये बता दो सबसे पहले। और इसरो का आपको याद रखना है, जो पहली सैटेलाइट बनी थी, क्या थी पहली सैटेलाइट? और रशिया लेके गया था हमारी पहली सैटेलाइट को। ठीक है, चलो वेरी गुड, पता होना चाहिए, अच्छा क्वेश्चन है। आगे देखें, चलो हाँ, एक चीज़ अभी रिसेंट में न्यूज़ में था, नासा। नासा क्यों न्यूज़ में था? अपना परसीवरेंस की वजह से न्यूज़ में था। परसीवरेंस क्या है? एक रोवर है। कहाँ पे भेजा गया हुआ है? मार्स में भेजा गया हुआ है। मार्स प्लेनेट पे परसीवरेंस रोवर भेजा गया आपका। ठीक है, चलो वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है who won the gold medal, किसने गोल्ड मेडल जीता है women 53 KG category outstanding Ukrainian wrestlers and coaches memorial tournament that was held at Ukraine. एक इवेंट हुआ था यूक्रेन में वीमेन्स 53 केजी कैटेगरी के लिए, जिसमें गोल्ड मेडल आया है। किसका गोल्ड मेडल आया है? सिंपल क्वेश्चन, विनेश फोगाट का गोल्ड मेडल आया है। विनेश फोगाट का आपका गोल्ड मेडल आया है। याद रखिए विनेश फोगाट ये only Indian women to be qualified for Tokyo Games. किसके लिए? टोक्यो गेम्स के लिए ओनली इंडियन वीमेन रेसलर है जो कि टोक्यो गेम्स के लिए क्वालिफाई कर रहा है जिन्होंने। ठीक, फिर याद रखिए रेसलर, एक हमारे रेसलर हैं बजरंग पूनिया। ठीक है, बजरंग पूनिया ने वापस से टॉप पोजीशन अपनी हासिल कर ली है। बजरंग पूनिया ने टॉप पोजीशन पे आ गए हैं ये रेसलिंग के वापस। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है Which state will host 2021 edition of Hero Indian Women's League Football Tournament? Hero Indian Women League Football Tournament 2021 कौन सा स्टेट कराएगा? ये कराएगा आपका ओडिशा। इसके साथ साथ दो क्वेश्चन और हैं जो पता होने चाहिए, फुटबॉल से रिलेटेड ही हैं, वीमेन फुटबॉल से रिलेटेड हैं आपके। क्या? पहला, पहला कि Asian football, Asian football confederation women's Asia cup या फिर इसको वीमेन्स फुटबॉल एशिया कप जो होगा वो भी इंडिया में होगा, पहला। दूसरा, Under 17 women's world cup किस चीज का? फुटबॉल का। वो भी कहाँ होगा? इंडिया में होगा। दोनों चीज पता होनी चाहिए, दोनों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अंडर 17 वीमेंस वर्ल्ड कप और एशियन, एशिया कप होगा एशियन फुटबॉल फेडरेशन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। यूएन का zero discrimination day is annually observed across the globe on first March. What is the symbol of zero discrimination? Very good. 1 March को, पहली मार्च को क्या ऑब्जर्व किया गया? यूएन का जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। इसका सिंबल पूछा गया है, what is the symbol of zero discrimination day? Symbol क्या है आपका? बटरफ्लाई। बटरफ्लाई जो आपका सिंबल रहा जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे का, ठीक है। चलो फिर ये बता दो मेरे को कि थर्ड मार्च, अगर मैं थर्ड मार्च की बात करूं, इस दिन हमारा क्या world wild life day celebrate किया गया। इसके अलावा इसी दिन हमने सेलिब्रेट किया world hearing day, world hearing day. इसी दिन हमने सेलिब्रेट चौथ मतलब फोर्थ मार्च को, फोर्थ मार्च को हमने सेलिब्रेट किया national safety day, national safety day. और एट्थ ऑफ मार्च को हमने ऑब्जर्व किया इंटरनेशनल विमेंस डे। चलो वेरी गुड, पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है which of the following has launched Swachhata Sarathi fellowship? Swachhata Sarathi fellowship ये किसके अंडर आई थी? ये आई थी वेस्ट टू हेल्थ मिशन के under, waste to health mission के अंडर। वे ये स्वच्छता सारथी फेलोशिप क्या है पहले तो ये बता दो मेरे को। इसके अंडर पता है क्या होगा, जैसे आपके स्टूडेंट्स हो गए, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो गए, या वॉलंटियर्स हो गए, या एमसीडी वर्कर्स हो गए, जो आपका ई वेस्ट कलेक्ट करते हैं या नॉर्मल वेस्ट कलेक्ट करते हैं, तो उनको वेरियस इनिशिएटिव्स प्रोवाइड किए जाएंगे ताकि अलग-अलग तकनीक आए, उनका काम कम हो जाए, उनकी हेल्प की जाए। ये स्वच्छता सारथी फेलोशिप उनके लिए लाया गया है, ठीक है, उनकी हेल्प करने के लिए लाया गया है। तो ये कह रहा है which of the following has launch, किसने लॉन्च किया है ये? ये क्या है आपका office of principal scientific advisory, office of principal scientific advisory ने। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Where was the Saras Ajeevika Mela 2021 conducted? Saras Ajeevika Mela कहाँ कंडक्ट किया गया था ये बता दो, बताओ नीचे कमेंट करो, मैं वेट कर रहा हूं। सरस आजीविका मेला कहाँ हुआ था कंडक्ट? वो हुआ था आपका नोएडा उत्तर प्रदेश में। नोएडा उत्तर प्रदेश में आपका सरस आजीविका मेला हुआ था, ठीक है।
यूपी में ही एक मेमोरियल बना था, सुबल देव मेमोरियल, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विच म्यूचुअल फंड कंपनी, किस म्यूचुअल फंड कंपनी ने international access US equity FOF and open ended overseas fund to fund scheme in March 2021, किसने लॉन्च करी है ये? कौन सा म्यूचुअल फंड कंपनी है? वो है आपका SBI mutual fund, that is State Bank of India mutual fund committee. चलो अगला question, What is the global position of India's richest man Mukesh Ambani in the Hurun Global Rich List 2021? Very good question. ये भी पूछा जा सकता है कि ह्यूरॉन ग्लोबल रिच लिस्ट में मुकेश अंबानी की जो ग्लोबल पोजीशन रही है रिचेस्ट मैन की, वो क्या रही है? पहले तो रैंक बता दो क्या रही है मुकेश अंबानी की। वो रही है एट्थ, एट्थ रैंक पे रहे हैं Mukesh Ambani. According to this list only पहली पहला पहली पोजीशन किसने हासिल करी? किसने करी होगी? एलन मस्क ने करी होगी। सेकंड कौन करने वाला है फिर? वेरी गुड, जेफ बेजोस, ठीक है। फिर ये बता दो एक लिस्ट इसी के अनुसार मुंबई में आपको पता होना चाहिए साठ बिलियनियर्स हैं। Mumbai city alone contains sixty billionaires, ठीक है, बहुत बड़ी बात होती है बिलियन होना। चलो अगला question, When was the civil accounts day celebrated? When was the civil accounts day celebrated? ये पूछ रहा है सिविल अकाउंट्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है। ये आपका सेलिब्रेट किया गया था एक मार्च को। एक मार्च को सिविल अकाउंट्स डे, और एक मार्च को ये आपका क्या सेलिब्रेट किया गया था? UN zero discrimination day. Very good, ठीक है। थर्ड को क्या करा गया था? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे और world hearing day, world wild life day और world hearing day. Very good, ठीक है। चार को क्या किया गया था? नेशनल सेफ्टी डे। चार को नेशनल सेफ्टी डे और आठ को इंटरनेशनल वीमेन्स डे। चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है Which state government announced the Rajiv Gandhi Nyay scheme for its rural landless labourers? किस स्टेट ने अनाउंस किया है राजीव गांधी न्याय स्कीम? राजीव गांधी न्याय स्कीम किस स्टेट ने स्टार्ट किया है? ये किया है आपका, बताओ, छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ ने स्टार्ट किया है राजीव गांधी न्याय स्कीम, ठीक। अभी किसके अंडर स्टार्ट किया? ये बजट आया था, बजट में इन्होंने लाई है ये स्कीम, और जो उनका बजट आया है वो आया है एक प्रिंसिपल पे, H E I G H T. मेरे को आप हाइट की ये फुल फॉर्म नीचे कमेंट करके बताओ। H E I G H T, ये बजट आया, बजट बेस्ड ऑन हाइट है ये छत्तीसगढ़ का, तो हाइट की फुल फॉर्म बताओ मेरे को क्या है, ठीक है। मैं वेट करूंगा, चेक करूंगा, आपको नीचे कमेंट्स में आपके होने चाहिए। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Who inaugurated the second edition of Maritime India Summit 2021 that was virtually held? ये कह रहे हैं सेकेंड एडिशन हुआ था मैरीटाइम इंडिया समिट का 2021 और ये वर्चुअली हुआ था। ये पूछ रहे हैं किन्होंने इनॉग्रेट किया था इसको? नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया था, नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया था, ठीक है। फिर करमबीर सिंह क्या है हमारे? ये चीफ हैं किसके? नेवी के। फिर बिपिन रावत क्या हैं? ये सीडीएस हैं। रामनाथ कोविंद प्रेसिडेंट है हमारे, ठीक है। चलो इंपॉर्टेंट, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, When was the first ever Chabahar Day observed to showcase India's strategical importance towards the Iranian airport? First ever Chabahar day observe हुआ था, पहली बार छाबा डे मनाया गया था। ये कब मनाया गया पहले तो ये बता दो। ये मनाया गया है 4 मार्च को। छाबार एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिकल इंपॉर्टेंट प्लेस है या इंपॉर्टेंट पोर्ट कह सकते हैं इंडिया के लिए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है छाबार पोर्ट। चलो, PM also inaugurated second edition of Maritime India Summit भी होना चाहिए और first ever Chabahar day celebrate कब किया गया था? 4 मार्च को सेलिब्रेट किया था, ये भी होना चाहिए, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है which of the India's major port recently signed an MOU with the Dubai port for developing a cryogenic warehouse with a cold storage facility? क्या होंगे? खाने को जमा देंगे, मतलब ऐसे कहते नहीं फ्रिज में रख दो खाना खराब नहीं होगा, तो ऐसे ही होगा कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी और cryogenic warehouse with a cold storage facility. ये कहा गया है कि इंडिया के किस पोर्ट ने दुबई पोर्ट के साथ ये टाई अप किया है? किसने किया है? कोचिन पोर्ट ट्रस्ट ने। कोचिन पोर्ट ट्रस्ट ने दुबई पोर्ट के साथ टाई अप किया है कि वो इंडिया में क्या बनाएंगे? Cryogenic warehouse with a cold storage facility. ये कहाँ पे बनेगा? ये बनेगा केरला में, ठीक है। और इसमें स्टोर करने के लायक क्या क्या चीज़ें होंगी? जैसे आप मान लो मीट हो गया आपका, मेज़ हो गया, ठीक है, आपकी वेजिटेबल्स हो गई, आपकी मेडिसिन्स हो गई, ये सारी क्या होंगी और बहुत अलग चीज़ें यहाँ पे cryogenic warehouse with a cold storage facility में आप इनको स्टोर कर सकते हैं। चलो वेरी गुड, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who became the brand ambassador of Glenmark Pharmaceuticals Limited? Glenmark Pharmaceuticals Limited के एम्बेसडर कौन बन गए हैं? वो बने हैं Rohit Sharma. Rohit Sharma, very good. Aamir Khan, Aamir Khan किसके एम्बेसडर हैं? सीएट टायर्स के, ठीक है। सचिन तेंदुलकर किनके?
अनअकैडमी के, ठीक है, अनअकैडमी के ब्रांड एम्बेसडर हैं सचिन तेंदुलकर, आमिर खान है सीएट टायर्स के, ठीक है। चलो वेरी गुड। अगला question, who is the first Indian to become first Indian to become the chairperson of UN Human Rights Council Advisory Committee? बहुत अच्छा क्वेश्चन है एंड इसको मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नाम से कहूंगा कि first Indian to become the chairperson of UN Human Rights Council Advisory Committee, मतलब यूएन का जो ब्रांच है ह्यूमन राइट्स काउंसिल एडवाइजरी कमेटी के पहले इंडियन जो बने हैं चेयरपर्सन, कौन बने हैं वो? वो बने हैं अजय मल्होत्रा। अजय मल्होत्रा, अजय मल्होत्रा, याद कर लो इसको। अजय मल्होत्रा क्या बने हैं? Chairperson of Human Rights Council Advisory Committee के, ठीक है। दीपक मिश्रा क्या थे? ये थे हमारे former chief justice of India, former chief justice of India. एक चीज और याद रखिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के, जब मतलब आपका पीएम ओथ लेते हैं ना, किसकी प्रेजेंस में ओथ लेते हैं? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की प्रेजेंस में ओथ लेते हैं। पीएम हमारे जो ओथ लेते हैं जब वो नए इलेक्ट होके आते हैं तो जो पहली ओथ लेते हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की प्रेजेंस में लेते हैं। चलो वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है which organisation successfully test fired a sub system made of solid fuel ducted ramjet technology. किस ऑर्गेनाइजेशन ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड किया है a sub system made of solid fuel ducted ramjet technology? किसने किया है ये? ये किया आपका, जल्दी से कमेंट कर दो, किस ऑर्गेनाइजेशन ने sub system made of solid fuel ducted technology को करा है टेस्ट फायर? ये करा है डीआरडीओ ने। वेरी गुड, डीआरडीओ ने। डीआरडीओ बना कब था? 1958 में बना था। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कहता है which company will be the title sponsor of 2021 IPL. 2021 के आईपीएल की कौन सी कंपनी स्पॉन्सर होगी? बता दो, पता होना चाहिए तो क्रिकेट फैंस को यार, कौन सी कंपनी स्पॉन्सर कर रही है आईपीएल 2021 को? वीवो, ठीक है, वीवो कर रही है आईपीएल को स्पॉन्सर 2021 के, ठीक। ड्रीम इलेवन 2020 के आईपीएल को स्पॉन्सर किया था, ठीक है। चलो अगला question, what is the theme of thirty ninth Agartala International Book Fair? Thirty ninth edition Agartala International Book Fair का थीम बता दो क्या है। अगरतला इंटरनेशनल बुक फेयर हुआ था अभी रिसेंटली, ये उसका थर्टी नाइन्थ एडिशन हुआ था, ये भी पता होना चाहिए। और उसका थीम क्या रहा है ये बता दो। इसका थीम था, जल्दी कमेंट करो, वेट कर रहा हूं मैं, जल्दी बताओ क्या थीम रहा है। वेरी गुड, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, ये क्या रहा है? थीम रहा है थर्टी नाइन्थ एडिशन के किसके book fair international Agartala International Book Fair का जो थर्टी नाइन्थ एडिशन होता है उसकी थीम क्या थी? एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा। वेरी गुड। अगला question, अगला क्वेश्चन है, which bank became the first in India to join Link, a blockchain based payment network of the investment banking company JP Morgan? कौन सा बैंक बना है first in India to join Link, a blockchain based payment network of the investment banking company JP Morgan? JP Morgan की एक बैंक है जिसने लिंक ज्वाइन किया है, जो कि एक blockman blockchain based payment network है। किसका? जेपी मॉर्गन का। ब्लॉकचेन जैसे हो गई आपकी बिटकॉइन हो गया, ठीक है, आपका ट्रॉन हो गया। आजकल इंडिया में ये सारी चीज़ें बैन करने पे बातें चल रही हैं कि क्रिप्टो करेंसी हो गई, इनको बैन करेंगे। तो जैसे आपकी बिटकॉइन, ट्रॉन, ये सारी क्या है, ईथर क्रिप्टो करेंसी है। तो ये पूछा है किस बैंक ने first in India to join Link, a blockchain based payment network of the investment banking company JP Morgan. कौन सा बैंक बना है ये? ये बना है SBI, State Bank of India. SBI, State Bank of India. चलो वेरी गुड, आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which organization signed an MOU with SIDBI to engage in financing and development of MSMEs? किस ऑर्गेनाइजेशन ने एक MOU साइन किया है सिडबी के साथ to engage in financing and development of MSMEs? किस बैंक ने करा है ये? ओ, किस ऑर्गेनाइजेशन ने करा है ये? किया नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने एक MOU साइन किया है सिडबी के साथ to engage in financing and development of MSMEs. Very good. NSE बना कब था? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बना था उन्नीस सौ बानवे में। और बीएसई जो आपका बनाना बता बना था, ये बना था आपका 1875 में। वेरी गुड। दोनों के हेडक्वार्टर कहाँ हैं? मुंबई में। और वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज अगर मैं बात करूं, वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज को कौन सा है? न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। फिर एग्जिम बैंक, इसकी फुल फॉर्म बता दो मेरे को क्या है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट, ई एक्स से एक्सपोर्ट, I am से इंपोर्ट, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, ठीक है। चलो वेरी गुड। ये थे कुछ आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको पसंद आए हो तो प्लीज़ याद से सब्सक्राइब कर दो और लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को। That's all for the today. आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। Signing off.